इस तरीके की जो रेसिपी है वो आपने रेस्टोरेंट में खाई होगी ना लॉलीपॉप वाली, लेकिन आज मैं घर पे बनाऊँगी वो भी सिर्फ़ उबले हुए दो आलू से। बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है तो ट्राई कीजिएगा। आप सभी का स्वागत है kitchen to kitchen puja में। एक बाउल लीजिए, उसमें दो उबले हुए आलू डाल दीजिए। अब इसमें हम डालेंगे बारीक कटा हुआ थोड़ा सा प्याज, थोड़ा सा बारीक कटा हुआ चला जाएगा इसके अंदर शिमला मिर्च, थोड़ा बारीक कटा हुआ डाल देंगे हरी मिर्च और उतना ही मतलब थोड़ा सा बारीक कटा हुआ डाल देंगे हम गाजर। आपके घर में जो सब्ज़ियाँ वो डाल दीजिए और एक आधा कप के करीबन हम डालेंगे इसमें चावल का आटा ताकि ये ऊपर से बहुत ही अच्छे से क्रिस्प बने। स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे, एक छोटा चम्मच काली मिर्च का पाउडर डालेंगे और स्प्रिंकल कर देंगे मतलब कि डाल देंगे आधी छोटी चम्मच के करीबन चिली फ्लेक्स। और इन सारी चीज़ों को बढ़िया से कर लेना है आपको मिक्स मतलब कि रोटी के लिए डो बनाते हैं ना, वैसा कर लेना है। और इसमें पानी वगैरह कुछ भी नहीं डालना है। उबला हुआ जो आलू होता है ना, उससे बहुत ही बढ़िया से ये मैश हो जाती हैं सारी चीज़ें। ये हो गई है डो रेडी। तो चलिए अब फटाफट से हम छोटे छोटे क्यूट से बॉल बनाकर हमारे रेडी कर लेते हैं। हाथ में थोड़ा सा तेल लगा लीजिए ताकि ये चिपके ना और छोटे छोटे से इस तरीके से बॉल बहुत ही ईजिली बनकर रेडी हो जाएँगे। तो एक दो बॉल मैं आपको बना करके दिखाती हूँ, बहुत ही आसानी से ये रेडी हो जाएँगे। इसी तरीके से सारे बॉल हम बना करके रेडी कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमने छोटे छोटे से प्यारे प्यारे से बहुत ही अच्छे मतलब बनाते टाइम भी बहुत ही क्यूट से लगते हैं तो बनाकर रेडी कर लिया है। और अब इन सारे बॉल बॉल को हम फ्राई करेंगे। तेल बढ़िया से गर्म कर लेना हाई फ्लेम पे और उसके बाद मध्यम आँच रख देना है। और एक एक करके सारा बॉल हम गर्मा गर्म तेल के अंदर डालते जाएँगे। मीडियम फ्लेम पे इसे हम अलटते पलटते हुए फ्राई कर लेंगे, यानी कि अच्छे से तल लेंगे। एक तरफ़ से जब ये पक जाएगा तो बिल्कुल तेल के ऊपर आके तैरने लगेगा, तभी हम इसमें स्पैचुला लगाएँगे और इसे टर्न कर लेंगे, यानी कि पलट लेंगे। और ये देखिए मतलब इतने अच्छे से फूले हैं कि हल्के से क्रैक भी हो गए हैं। इसका मतलब है एकदम परफेक्टली ये फूल चुके हैं। हल्का सा गोल्डन ब्राउन कलर आने तक का आपको इंतज़ार करना है। और ये यहाँ पे कलर भी एकदम परफेक्ट आ चुका है हमारे Potato Bites के अंदर। तो बस इसे अब हम निकाल लेते हैं। जब आप निकालेंगे ना तो थोड़ी देर स्पैचुला को कढ़ाई में रखिएगा ताकि ये एक्स्ट्रा जो तेल है वो निकल जाए बाहर। और ये हमारे गर्मा गर्म से Potato Bites या लॉलीपॉप बोल लीजिए बनकर रेडी हो चुके हैं। इसे हम सर्व करेंगे मेयोनीज और टमाटो सॉस की चटनी के साथ। मतलब मेयोनीज लीजिए दो चम्मच, एक चम्मच टमाटो सॉस लीजिए, अच्छे से मिक्स कर लीजिए और ये आपका डीप यानी कि चटनी बनकर रेडी हो गया है। बहुत ज़्यादा गजब का लगता है। टूथपिकर लगा दिया है मैंने बीचों बीच बॉल के अंदर ताकि बच्चे इसे बहुत ही मतलब इंटरेस्ट से खाएँ और उन्हें पसंद आएगा।